आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके YouTube channel study online channel में। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे reasoning का एक महत्वपूर्ण टॉपिक calendar. दोस्तों इससे परीक्षा में प्रश्न जरूर बनते हैं और इसके जितने भी टाइप हैं हम आने वाले कई भागों में कवर करेंगे। आज हम महत्वपूर्ण calendar की तिथियां निकालना सीखेंगे इस वीडियो के माध्यम से और उससे संबंधित बिल्कुल बेसिक से सीखेंगे कि क्या होता है calendar, कैसे सॉल्व करते हैं प्रश्नों को। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो देखिए आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, जैसे कि साधारण वर्ष। अब देखिए दोस्तों साधारण वर्ष किसे कहते हैं? ऐसे वर्ष जो चार से पूर्णतः जो है वो विभक्त नहीं होते, उन्हें क्या कहते हैं? साधारण वर्ष कहते हैं। देखिए उन्नीस सौ संतानवे, दो हज़ार सात, दो हज़ार नौ, दो हज़ार तेरह, ये साधारण वर्ष के उदाहरण हैं क्योंकि ये इनमें जो है चार का भाग नहीं जाएगा। अब देखिए साधारण वर्षों में दिनों की संख्या होती है तीन सौ पैंसठ। अब एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? तो सात दिन होते हैं। तो तीन सौ पैंसठ दिन में कितने सप्ताह होंगे? हमने सात से जब भाग दिया तो हमारे पास आया बावन सप्ताह और एक दिन शेष। दोस्तों ये ध्यान रखिएगा, ये छोटी-छोटी बातें हैं, आगे हमें बहुत काम आएगी। अब देखिए साधारण वर्ष में जब फरवरी होती है जो वो 28 दिन की होती है। अब देखिए ये वाला पॉइंट जो है साधारण वर्ष में साल का पहला व अंतिम दिन समान होते हैं। दोस्तों इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे एग्जाम्पल से समझिए आप, जैसे कि 1 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को सोमवार है तो 31 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को क्या होगा? सोमवार ही होगा। यानी कि साल का पहला दिन 1 जनवरी वाला और साल का अंतिम दिन 31 दिसंबर वाला क्या होगा? समान ही होगा। अब देखिए शताब्दी को देखते हैं तो जैसा कि आप सभी को पता है कि 100 वर्ष की एक शताब्दी होती है, तो उसी प्रकार से साधारण वर्ष की भी जो शताब्दी होंगी वो 400 से पूर्णतः विभक्त नहीं होंगी। ऐसी शताब्दी क्या कहलाएंगी? साधारण वर्ष की शताब्दियां कहलाएंगी। जैसे कि 2002, 2005, 2007, ये सभी क्या हैं? ये सभी साधारण वर्ष की शताब्दियां हैं। चलिए देखते हैं अब लीप वर्ष के बारे में। तो अभी तक दोस्तों हमने देखा साधारण वर्ष, आइए लीप वर्ष को देखते हैं और समझते हैं क्या होता है। तो देखिए दोस्तों लीप वर्ष, ऐसे वर्ष जो चार से पूर्णतः विभक्त हो जाएं वो क्या कहलाते हैं? लीप वर्ष कहलाते हैं। जैसे कि 2000, 2004, 2008। अब देखिए इनमें दिनों की संख्या कितनी होती है? तो दिनों की संख्या होती है तीन सौ छियासठ। बात करते हैं सप्ताह की, तो बावन सप्ताह और दो दिन शेष होता है। और साधारण वर्ष में क्या होता है? बावन सप्ताह एक दिन शेष होता है। तो इस चीज़ का ध्यान में रखिएगा, आगे जब हम तिथि निकालेंगे, कोई भी तिथि को कौन सा दिन होगा, तो इसमें बहुत ही काम आने वाला है ये। अब देखिए फरवरी जो होती है वो लीप वर्ष में उनतीस दिन की होती है और इसी के कारण लीप वर्ष में साल का पहला दिन और अंतिम दिन में एक दिन बढ़ जाता है। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, जैसे कि एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को रविवार है, आपको पता है उन्नीस सौ छियानवे क्या है, एक लीप वर्ष है। तो उसी वर्ष इकतीस दिसंबर को यानी कि उसका उस साल का अंतिम दिन जो होगा उसमें एक दिन बढ़ जाएगा, यानी कि सोमवार होगा। अब देखिए दोस्तों ये क्यों बढ़ जाता है, क्योंकि ये फरवरी जो है वो उनतीस की हो जाती है। बस इतनी सी बात है, आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए बात करते हैं कि दिनों की, तो देखिए जैसे कि अगर आपका एक रिमाइंडर बचता है शेष, तो वो एक के लिए सोमवार, दो के लिए मंगलवार, उसी तरीके से रविवार के लिए सात या जीरो कोड का उपयोग करेंगे। दोस्तों ये दिनों की संख्या है, जैसे कि एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, मान लीजिए हमारा सात से भाग देने पे तीन रिमाइंडर बचा तो वो दिन क्या होगा, बुधवार होगा। बस ये छोटी सी जानकारी है दोस्तों। और किसी भी संख्या में या किसी भी दिन में सात के गुणज को जोड़ने पे या सात के मल्टीपल को जोड़ने पे हमें वापस वही दिन प्राप्त होता है। अब देखिए दोस्तों जैसे कि समझते हैं, तो देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में जैसे कि किसी महीने की एक तारीख को सोमवार है तो आज से उनतीस दिन बाद कौन सा दिन होगा। अब देखिए एक को सोमवार है तो एक में आपने सात जोड़ा तो आठ को सोमवार होगा, आठ में सात जोड़ा पंद्रह को सोमवार, सात पंद्रह में सात जोड़ा बाईस को सोमवार, बाईस में सात जोड़ा तो उनतीस को सोमवार। अब उनतीस दिन बाद पूछा है यानी कि तीस को क्या होगा आपका, तीस को मंगलवार होगा। तो दोस्तों ये बिल्कुल बेसिक सी जानकारी है, ये आपको पता होनी चाहिए और बहुत सारे दोस्तों को तो पता ही होगी। तो ये उनके लिए है जिनको पता नहीं है, तो ध्यान में रखिएगा दोस्तों। हम डायरेक्ट क्या कर सकते रहे, उनतीस में सात का भाग दे सकते रहे, एक हमारा रिमाइंडर बच सकता है और उसको भी हम प्लस कर सकते रहे, तो ऐसे भी निकाल सकते रहे। तो जैसे जैसे हम क्वेश्चनों को करते जाएंगे वैसे वैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और कुछ देखते हैं जानकारियों को। जैसा कि अभी तक हमने देखा जनरल ईयर यानी कि सामान्य ईयर और लीप ईयर क्या होते हैं और शताब्दियां क्या होती हैं। अब देखिए किसी भी calendar की तिथि निकालने के लिए कुछ कोडिंग को आपको याद करना होता है, तो मैं ये नहीं बोलता कि आप याद करो, बस छोटी सी चीज़ है, ध्यान रखिएगा कि सौ वर्ष में जो है वो पाँच दिन एक्स्ट्रा होते हैं सौ वर्ष में, ध्यान में रखिएगा। उसी प्रकार से दो सौ वर्ष में कितने होंगे भाई, दस दिन होंगे। अब इसको भी आप शॉर्ट करके क्या लिख सकते हैं, सात से जब भाग दिया तो तीन दिन शेष होंगे। अब उसी प्रकार से तीन सौ में कितने होंगे, पंद्रह दिन, क्योंकि सौ में पाँच दिन है तो तीन सौ में पंद्रह दिन, या तो आप सात से भाग देंगे तो रिमाइंडर एक दिन शेष बचेगा। अब देखिए जो भी लीप वर्ष की शताब्दी होंगी उनमें शेष क्या होगा, जीरो होगा, जैसे कि चार सौ, आठ सौ, बारह सौ और सोलह सौ। अब दोस्तों ये आप डायरेक्ट भी याद करने को दिया रहता है, कोई भी कोडिंग बहुत सारी calendar की करने की विधियां होती हैं, लेकिन हमें याद नहीं करना। अब देखिए सौ में पाँच दिन एक्स्ट्रा होते हैं, लेकिन क्यों होते हैं आइए इसको समझते हैं। तो देखिए सौ जो है वो आपका क्या है, एक शताब्दी है, हम इसको लीप ईयर नहीं बोल सकते। अगर आप इसको चार से भाग देंगे तो आपका पच्चीस आ जाएगा।
जो कि ये एक शताब्दी है। अब देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, अगर मैं 99 प्लस वन लिख दूँ कोई बुरी बात नहीं है ये। अब देखिए अब 99 में हम पता कर सकते हैं कि कितने लीप ईयर हैं, तो 99 में जब आप चार का भाग देंगे तो आपका कितना आने वाला है, चार दूनी आठ। देखिए हम लीप ईयर पता कर रहे हैं इसलिए चार का भाग दे रहे हैं, चार दूनी आठ और फिर यहाँ एक हुआ चार चौके सोलह, यानी कि चौबीस आपके लीप ईयर हो गए। अब आपको ये पता है कि लीप ईयर में कितने दिन एक्स्ट्रा होते हैं, भाई बावन सप्ताह होते हैं और दो दिन एक्स्ट्रा होते हैं, तो यहाँ हमने एक्स्ट्रा दिन लिख दिया। दोस्तों बहुत ही इजी तरीके से बता रहा हूँ मैं, ध्यान से समझिएगा। अब देखिए जब निन्यानवे में आपके चौबीस लीप ईयर हो गए तो बचे हुए दिन क्या होंगे, वो जनरल ईयर होंगे, यानी कि सेवेंटी फाइव जो बचा है वो जनरल ईयर होगा, और एक ये यानी कि सेवेंटी सिक्स जो हो गए आपके जनरल ईयर हो गए। अब देखिए यहाँ पे जनरल ईयर में आपकी एक दिन एक्स्ट्रा होता है, बावन सप्ताह और एक दिन एक्स्ट्रा। अब देखिए चौबीस दूनी कितना होगा, अड़तालीस, और ये सेवेंटी सिक्स। अब देखिए इनको हमें प्लस कर देते हैं तो आठ छः चौदह, एक सात चार ग्यारह और एक बारह, एक सौ चौबीस हमारा आ गया। अब देखिए दोस्तों हमें ये पता करना था, हम ये जान रहे थे कि सौ में पाँच दिन एक्स्ट्रा कैसे आता है। अब देखिए किसी भी दिनों को निकालने के लिए हमें सात से भाग करना पड़ेगा, तो सात से जब हमने इसको भाग किया तो सात एकम सात, यहाँ हुआ पाँच और सात सतैया उनचास, यानी कि हमारा रिमाइंडर क्या बच रहा है, पाँच बच रहा है। और वही हमने बताया था कि सौ दिन, सौ वर्ष में पाँच दिन एक्स्ट्रा होता है। उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए, रटना कुछ भी नहीं है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा आप, एक एक क्वेश्चन एक एक टाइप इसका कंप्लीट करेंगे हम। चलिए अब करते हैं क्वेश्चनों को। अगर जैसे जैसे क्वेश्चन आते जाएंगे वैसे वैसे हम समझते जाएंगे कि किसका कैसे कैसे उपयोग करना है, बहुत ही बेसिक तरीके से। और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन करते हैं आगे। दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ संतानवे को कौन सा दिन था? ऑप्शन देखिए, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार। आइए इसको सॉल्व करते हैं, बहुत ही बेसिक तरीके से करेंगे हम, एक एक चीज़ को समझिएगा आप ध्यान से। तो देखिए सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये जो ईयर दिया है हमें, ये लीप ईयर है या जनरल ईयर है। तो हमने देखा उन्नीस सौ संतानवे जो है हमारा, ये एक जनरल ईयर है। तो देखिए दूसरा स्टेप हमें क्या करना है कि हमें एक वर्ष कम की गणना करना है, यानी कि हमें उन्नीस सौ संतानवे दिया है तो हम यहाँ पे उन्नीस सौ छियानवे लिखेंगे। क्यों लिखा? क्योंकि हमें उन्नीस सौ संतानवे का जो मंथली calendar है वो हम यहाँ पे लिखेंगे, मंथली गणना करेंगे। अब देखिए उन्नीस सौ छियानवे को हम लिख सकते हैं सोलह सौ प्लस तीन सौ प्लस छियानवे। इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखिए सोलह सौ के लिए हमें पता है कि ये लीप ईयर की शताब्दी है सोलह सौ, तो इसके लिए हम क्या ले सकते हैं, जीरो। जैसा कि हमने देखा लीप ईयर में चार सौ, आठ सौ, बारह सौ, सोलह सौ, दो हज़ार जो भी आएगा वो हमें क्या लेना है, जीरो लेना है। अब देखिए तीन सौ है, अब देखिए सौ में कितने दिन एक्स्ट्रा होते हैं, पाँच दिन, तो तीन सौ में कितने होंगे, पंद्रह। हम यहाँ पे पंद्रह भी ले सकते हैं और पंद्रह में जब आप सात का भाग देंगे तो एक रिमाइंडर बचेगा, वो भी ले सकते हैं। तो हमने यहाँ एक ले लिया। अब देखिए नाइन्टी सिक्स में कितने लीप ईयर होंगे, हम चार से भाग दे के देखेंगे तो हमने देखा जब 96 में चार से भाग देखे तो देखिए चार दूनी आठ और चार चौके सोलह, यानी कि चौबीस हमारे क्या आ गए, लीप ईयर आ गए। अब 96 में 24 लीप ईयर आ गए, तो जो भी शेष बचे होंगे वो क्या बचे होंगे, जनरल ईयर बचे होंगे। तो हम 96 से जो है वो 24 माइनस कर देंगे तो आपको पता चल जाएगा जनरल ईयर कितने बचे हैं। तो यहाँ पे जनरल ईयर की संख्या क्या आ गई, बहत्तर आ गई। तो हम यहाँ पे लिख देंगे क्या, बहत्तर हमारे क्या होगा, जनरल ईयर। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, एक एक चीज़ समझिएगा। अब देखिए लीप ईयर में कितने दिन एक्स्ट्रा होते हैं, आपको पता है दो दिन एक्स्ट्रा होते हैं। जनरल ईयर में कितने दिन एक्स्ट्रा होते हैं, एक दिन एक्स्ट्रा होते हैं। बस दोस्तों यहाँ से देखिए चौबीस दूनी कितना हो गया हमारा, अड़तालीस, और ये बहत्तर एकम हो गया बहत्तर, और ये जो एक है ये भी यहाँ पे प्लस होगा हमारा। तो इनको टोटल करते हैं, आठ दो दस और एक ग्यारह, यहाँ एक सात चार ग्यारह और एक बारह, यानी कि हमारा टोटल आ गया कितना, एक सौ इक्कीस। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पे हम उन्नीस सौ संतानवे के calendar को लिखते हैं मंथली से। तो देखिए जनवरी आपको पता है इकतीस की होती है, आप डायरेक्ट इकतीस भी टोटल कर सकते हैं, लेकिन हम रिमाइंडर टोटल करेंगे। तो देखिए जब भी हमने सात से सात से हमेशा भाग देना है तो सात से भाग दिया तो जनवरी में कितना रिमाइंडर बचा हमारा, तीन। अब देखिए ये लीप ईयर तो है नहीं, तो फरवरी में क्या शेष रहेगा, जीरो, क्योंकि लीप ईयर में फरवरी उनतीस दिन की होती है, जनरल ईयर में अट्ठाईस दिन की। सात से भाग देंगे तो रिमाइंडर जीरो होगा। उसी प्रकार से मार्च में क्या है, इकतीस का तो रिमाइंडर तीन, अप्रैल कितने का होता है, अप्रैल होता है तीस का तो रिमाइंडर दो, मई कितने का होता है, मई होता है इकतीस का तो रिमाइंडर तीन, जून कितने का होता है, जून होता है आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि तीस का होता है जून, यानी कि रिमाइंडर दो। अब देखिए जुलाई और अगस्त जो होते हैं वो इकतीस के होते हैं, तो यहाँ जुलाई के लिए रिमाइंडर तीन। अब अगस्त के लिए हम डायरेक्ट पंद्रह ले सकते हैं, जो भी तिथि हमें दिया है, या तो अगस्त के लिए भी हम रिमाइंडर ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे रिमाइंडर लिया अगस्त के लिए कितना, एक, क्योंकि जब सात से भाग देंगे तो एक ही बचना है। अब इन सबका हमें टोटल करना है, तीन तीन छः दो आठ, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तीन सोलह और एक सत्रह, यानी कि यहाँ से आ गया हमारा सत्रह। अब देखिए ये एक सौ इक्कीस है और ये हमारा सत्रह है, इन सबको हम प्लस करते हैं कितना आता है, तो देखिए सात और एक कितना हो गया आपका आठ, और दो और एक कितना हो गया तीन, यानी कि एक सौ अड़तीस आपका टोटल हो गया। अब देखिए हम इसको सात से भाग देते हैं, यानी कि हमने इस तरफ मंथली को जोड़ा और इस तरफ जो था ईयरली को जोड़ा। अब सात से भाग देते हैं तो देखिए सात एकम कितना होगा, सात, यहाँ बचेगा छः, यानी कि ये हो जाएगा अड़सठ, और सात नाम तिरसठ, यानी कि हमारा रिमाइंडर क्या बच रहा, पाँच बच रहा। और पाँचवा दिन हमें पता होना चाहिए कौन सा होता है। देखिए पहला दिन होगा सोमवार, दूसरा दिन मंगलवार, तीसरा दिन होगा आपका क्या बुधवार, चौथा दिन होगा बृहस्पतिवार या गुरुवार, और पांचवा दिन होगा शुक्रवार, यानी कि ऑप्शन नंबर चौथा डी आपका राइट होगा। उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे। अब देखिए इसको जल्दी से भी कर सकते रहे, बहुत ही जल्दी, टाइम नहीं लगता। अब देखिए कैसे कर सकते रहे, देखिए हमें कुल मिला के बस इतनी चीज़ें समझना है कि आखिरी में हम किससे भाग दे रहे हैं, सात से ही भाग दे रहे हैं। तो हम सात के पेयर को डायरेक्ट भी हटा सकते हैं, जैसे कि ये तीन और ये तीन छः हो गया और ये एक मिलके सात बना दिया। अब देखिए दो और दो चार हो गया, ये तीन मिलके क्या हो गया, सात बना दिया। यानी कि यहाँ से हमारा क्या बचा, केवल तीन बचा। ध्यान से देखिएगा। अब देखिए अड़तालीस और एक उनचास ये मिलके कट गया, तो ये मतलब कि सात का पेयर उनचास कट गया। अब देखिए सात धाम कितना होता है, सत्तर, तो यहाँ बहत्तर से कितना रिमाइंडर बचेगा, केवल दो बचेगा। अब ये और तीन और ये दो मिलके क्या बनाएंगे, पाँच बनाएंगे, यानी कि पाँच ही रिमाइंडर होगा और यानी कि पाँचवा दिन कौन सा होगा, शुक्रवार होगा। यही हमारा आंसर होगा। उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे ये चीज़। तो शॉर्ट ट्रिक कुछ नहीं होती है, बस प्रैक्टिस पे डिपेंड होता है। आइए और भी क्वेश्चन करेंगे, अगर नहीं आया समझ में तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन है, प्रथम गणतंत्र दिवस जो 26 जनवरी 1950 को मनाया गया, उस दिन कौन सा दिन था? ऑप्शन देखिए, सोमवार, मंगलवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार। आइए इसको सॉल्व करते हैं बिल्कुल पिछली बार ही जैसा। सबसे पहले हमें क्या देखना है कि ये लीप वर्ष है या जनरल ईयर। देखिए जनवरी की बात किया तो चाहे वो लीप ईयर हो या जनरल ईयर, हमें 26 जनवरी तक ही काउंट करना है। तो हमने क्या बताया था कि सबसे पहले हमें क्या करना है, एक वर्ष कम की गणना करना है, यानी कि हम यहाँ पे लिखेंगे उन्नीस सौ उनचास। अब देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, सोलह सौ, सोलह सौ प्लस तीन सौ प्लस उनचास लिख सकते हैं, तो बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखिए हमें ये पता है कि सोलह सौ जो लीप ईयर शताब्दी इसके लिए क्या है, जीरो, सौ में पाँच दिन, तीन सौ में पंद्रह या एक एक्स्ट्रा दिन होगा, ये भी आपको पता है। अब देखिए उनचास को आप चार से भाग देंगे तो पता चल जाएगा कि लीप ईयर आपके कितने हैं। तो देखिए कितने लीप ईयर आ रहे हैं, चार एकम चार, चार दूनी आठ। देखिए दोस्तों शेष से कोई मतलब नहीं, यानी कि उनचास में बारह लीप ईयर हो गए। जब आप उनचास में बारह को माइनस करेंगे तो जो भी दिन बचेंगे वो आपके क्या बचेंगे, जनरल ईयर बचेंगे। तो देखिए नौ में से दो गया सात और चार में से एक गया तीन, यानी कि सैंतीस आपके क्या हो गए, जनरल ईयर हो गए। अब देखिए ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि लीप वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, बावन सप्ताह होते हैं और दो दिन एक्स्ट्रा होता है, और जनरल ईयर में तीन सौ पैंसठ दिन, बावन सप्ताह और एक दिन एक्स्ट्रा होता है। तो यहाँ पे हम क्या लिख रहे हैं, एक्स्ट्रा दिन लिख रहे हैं, यानी कि रिमाइंडर डे। अब देखिए बारह दूनी कितना हो जाएगा आपका, चौबीस, और यहाँ पे हो जाएगा आपका सैंतीस। अब इन सब का प्लस भी कर सकते हैं या सात से रिमाइंडर में आप लिख सकते हैं, तो हम सात के रिमाइंडर में लिख लेते हैं। सात पना पैंतीस, यहाँ पे हमारा दो रिमाइंडर बच रहा है। अब यहाँ सात या इक्कीस, यहाँ पे हमारा तीन रिमाइंडर बच रहा है, यानी कि टोटल रिमाइंडर की बात करें तीन दो पाँच और एक छः, यहाँ से हमें रिमाइंडर बचा है। अब देखिए जनवरी कहाँ तक पूछा है हमें, तो जनवरी हमें छब्बीस तक ही पूछा है, तो या तो हम डायरेक्ट छब्बीस लिख लें या तो हम इसका भी रिमाइंडर लिख सकते हैं। तो सात से भाग दिया, सात या इक्कीस, तो रिमाइंडर कितना बच रहा है जनवरी का हमारे पास? पाँच बच रहा है। अब देखिए छः और पाँच मिलके कितना हो रहा है आपका, इन दोनों को जोड़ा तो आपने हो रहा है ग्यारह। अब ग्यारह में जब आपने सात से भाग दिया तब रिमाइंडर कितना बच रहा है आपका? चार बच रहा है, यानी कि चौथा दिन आपका राइट आंसर होगा। अब देखिए सोमवार होता है आपका पहला दिन, मंगलवार दूसरा, बुधवार तीसरा और बृहस्पति या गुरुवार होता है आपका चौथा दिन, यानी कि प्रथम गणतंत्र दिवस जो 26 जनवरी 1950 को मनाया गया था, उस दिन कौन सा बार था? बृहस्पतिवार था, गुरुवार था। आप चेक भी कर सकते हैं दोस्तों नेट से और अपनी अपनी डेट ऑफ बर्थ भी इससे निकाल सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आप ये चीज़ समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और ये क्वेश्चन दोस्तों कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। जो सेलेक्टेड डेटें हैं उनके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे 26 जनवरी 1950, 15 अगस्त 1947 और 2 अक्टूबर 1869। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था? ऑप्शन देखिए, बुधवार, शुक्रवार, गुरुवार, रविवार। दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो आइए इसको भी सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें पता है कि ये जो 1947 है ये क्या है, तो ये एक जनरल ईयर है। तो हमें एक वर्ष कम की गणना करना है, यानी कि हमें यहाँ पे क्या लेना है, 1946 लेना है। ये इतनी सी बात आप समझ गए होंगे। अब देखिए 1946 को क्या लिख सकते हैं, वही 1600 प्लस 300 प्लस 46। अब देखिए यहाँ पे 1600 के लिए जीरो, 300 के लिए क्या रहेगा, 15 या एक। अब देखिए यहाँ पे जो 46 है इसमें कितने लीप ईयर हैं, चार से भाग दे के पता चल जाएगा हमें लीप ईयर की संख्या। तो चार एकम चार, और यहाँ पे भी एक बार जाएगा, यानी कि 46 में 11 लीप ईयर हो गए। तो जनरल ईयर कितने होंगे, तो आप 46 में जब 11 घटाएंगे तो देखिए छः में से एक गया कितना बचा पाँच, और चार में से एक गया कितना बचा तीन, यानी कि पैंतीस आ गया। अब देखिए लीप ईयर में कितने दिन एक्स्ट्रा होते हैं, दो, यानी कि यहाँ हमारा आ गया बाईस, और यहाँ पे देखिए पैंतीस है। जनरल ईयर में कितने दिन एक्स्ट्रा होते हैं, एक होते हैं, यानी कि ये हो गया पैंतीस। अब देखिए हमें रिमाइंडर लेना है, तो यहाँ से तो कुछ नहीं बचना हमारा, सात या इक्कीस होता है, एक रिमाइंडर बचा, यानी कि ये और ये एक मिलके यहाँ से टोटल रिमाइंडर कितने हो गए, दो। अब देखिए यहाँ पे जनवरी आपको पता है जनवरी इकतीस की होती है। अगर दोस्तों किसी को कौन सा महीना इकतीस का या तीस का होता है तो हथेली के पीछे आप जब मुट्ठी बांधेंगे तो जितनी भी ये ऊपर लिखी हुई चीज़ें हैं, सॉरी ऊपर जितने भी उठे हुए भाग हैं, ये सब क्या कहलाएंगे, इकतीस के, और जो भी अंदर गहरे भाग पे होंगे वो कहलाएंगे तीस के। तो ध्यान में रखिएगा। जैसे कि देखिए आपको पता है जनवरी कितने की होती है, इकतीस की होती है, तो जनवरी के क्या लिख सकते हैं हम, तीन। फरवरी लीप ईयर है नहीं, तो यहाँ पे क्या होगा, जीरो। मार्च कितने का होता है, तीन। अप्रैल कितने का होता है, दो। मई कितने की होती है, आपको पता होगा मई होती है इकतीस की, यानी कि रिमाइंडर तीन।
जून कितने का? दो। अब जुलाई भी जुलाई और अगस्त दोनों कितने के होते हैं? इकतीस के। तो जुलाई के लिए हमें लेना है तीन और अगस्त के लिए लेना है हमें एक। क्यों लेना है एक? अगर पंद्रह भी ले सकते हो आप, सात से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर एक बचेगा। देखिए यहाँ पे भी हमें टोटल करके लास्ट में सात से ही भाग देना है। हम पहले ही सात के पेयर हटा देते, तीन तीन छः और एक ये हो गया सात, दो दो चार और तीन सात, यानी कि ये तीन और ये दो मिलके पाँच हो रहा है, यानी कि पाँचवा दिन आपको पता है क्या होता है, शुक्रवार होता है और यही आपका आंसर होगा। उम्मीद है दोस्तों आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक जनवरी को मंगलवार है तो जनवरी महीने में कितने मंगलवार होंगे? ऑप्शन देखिए तीन चार पाँच छः। दोस्तों जब भी कोई भी महीना जो तीस का होगा या इकतीस का होगा उसमें पहली तारीख को कोई सा भी दिन होता है, जैसे कि सोमवार, मंगलवार या बुधवार, तो उस दिनों की संख्या कितनी होगी? पाँच होगी। डायरेक्ट आप ध्यान में रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? पाँच। या तो आइए चेक भी कर लेते हैं। देखिए जनवरी जो है वो इकतीस की होती है, ये हमें पता है। तो देखिए एक तारीख को उसने क्या बोला है? मंगलवार है। अब किसी भी दिन में सात जोड़ने या सात घटाने पे हमें वही दिन प्राप्त होता है। तो एक को मंगलवार है तो आठ तारीख को भी मंगलवार पड़ेगा। आठ में अगर हमने सात जोड़ा तो पंद्रह को मंगलवार होगा। अब पंद्रह में अगर आप सात जोड़ते हैं तो बाईस को मंगलवार होगा। उसी प्रकार से बाईस में आपने सात को जोड़ा तो उनतीस को मंगलवार होगा। यानी कि मंगलवार की संख्या कितनी हो गई? देखिए एक दो तीन चार पाँच, यानी कि कितने मंगलवार पड़ेंगे? पाँच, और हमारा राइट आंसर होगा पाँच। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी महीने की एक तारीख को बृहस्पतिवार यानी कि गुरुवार पड़ता है तो उसी महीने की अट्ठाईस तारीख को कौन सा दिन पड़ेगा? बहुत इजी क्वेश्चन है दोस्तों, ये पूछा जा चुका है। ऑप्शन देखिए सोमवार, मंगलवार, रविवार, बुधवार। तो देखिए दोस्तों सात के जो भी मल्टीपल हैं अगर हम उनको जोड़ देते हैं किसी भी दिनों की दिनों में तो हमें वापस वही दिन आता है। यानी कि एक में यदि हम अट्ठाईस जोड़ेंगे तो हमें गुरुवार कब प्राप्त होगा? उनतीस तारीख को। उसने अट्ठाईस को पूछा है तो अट्ठाईस को क्या होगा? बुधवार होगा। यानी कि हमारा राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है दोस्तों ये चीज़ आप समझ गए होंगे। अगर ऐसे नहीं आता आपको समझ में तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि एक तारीख को उसने क्या बोला है, बृहस्पतिवार है यानी कि थर्सडे है। अब उसी प्रकार से एक में जब आप सात जोड़ेंगे तो आठ को थर्सडे पड़ेगा, फिर पंद्रह को पड़ेगा, फिर बाईस को पड़ेगा और उनतीस को पड़ेगा। तो उनतीस को भी क्या पड़ेगा? गुरुवार पड़ेगा। हमें उसने क्या पूछा है? अट्ठाईस तारीख को, तो अट्ठाईस को क्या पड़ेगा? बुधवार पड़ेगा। यही हमारा राइट आंसर होगा। यानी कि हमने देखा कि किसी भी संख्या में सात जोड़ने से और वही संख्या वही दिन हमें प्राप्त हो जाता है, चाहे आप सात जोड़ दें या सात के मल्टीपल जोड़ दें। तो ये देखिए यही सात सात चौदह सात इक्कीस सात चौक अट्ठाईस, यानी कि हमने एक में डायरेक्ट यहाँ पे अट्ठाईस जोड़ा तो हमें उनतीस तारीख को गुरुवार प्राप्त हुआ और हमें अट्ठाईस पूछा है तो एक दिन कम होगा, यानी कि बुधवार राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई 2020 में कितने बुधवार आएंगे? ऑप्शन देखिए चार, पाँच, तीन, दो, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों एक और ऑप्शन दे सकता है इनमें से कोई भी अलग करके कि हम ज्ञात नहीं कर सकते, लेकिन वो बिल्कुल नहीं होगा, हम ज्ञात कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमें उसने डेट नहीं दिया, तो हम ये निकाल सकते हैं कि एक जुलाई 2020 को कौन सा दिन होगा। तो एक जुलाई 2020 को जो भी दिन आएगा मान लीजिए, तो उस दिनों में जैसे मान लीजिए एक जुलाई को आ गया मंगलवार और बुधवार पड़ रहा है दो तारीख को, तो दो तारीख में अगर हम सात जोड़ जोड़ के बता सकते हैं कि कितने बुधवार आएंगे, तो इसलिए हम एक जुलाई की तिथि को निकालेंगे। तो यहाँ हमें पता चल गया कि 2020 क्या है, लीप ईयर है। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे हमें पता है कि एक वर्ष हमें कम की गणना करना है, यानी कि हम यहाँ पे क्या लेंगे, 2019 लेंगे। अब देखिए 2019 को क्या लिख सकता हूँ मैं, 2000 प्लस उन्नीस लिख सकता हूँ बिल्कुल। अब 2000 के लिए हमारा क्या होगा, कोड जीरो होगा, क्योंकि 2000 जो है लीप ईयर की शताब्दी है। अब देखिए 19 में कितने लीप ईयर पड़ेंगे, चार से भाग दे के देख लेते हैं। तो लीप ईयरों की संख्या आ गई, देखिए चार चौके सोलह, यानी कि चार बार जाएगा, लीप ईयर हो गए चार, तो 19 सालों में चार लीप ईयर पड़ गए। तो जो भी शेष बचा वो क्या होगा, जनरल ईयर, यानी कि पंद्रह। लीप ईयरों में एक्स्ट्रा दिन कितने होते हैं, दो, और जनरल ईयर में एक्स्ट्रा दिन एक, यानी कि यहाँ से हो गया हमारा आठ और यहाँ से आ गया हमारा पंद्रह। अब हमें इतना पता है कि सबको जोड़ने के बाद हमें लास्ट में सात से ही भाग देना होता है, आप वो भी कर सकते हैं या हम डायरेक्ट रिमाइंडर लेते हैं। तो यहाँ देखिए सात एकम सात, एक शेष बचा, सात दूनी चौदह, एक शेष बचा, यानी कि टोटल रिमाइंडर कितना बचा हमारा दो। अब देखिए यहाँ पे हमें देखना है कि जनवरी आपको पता है इकतीस की होती है, रिमाइंडर तीन। फरवरी में देखिए ये लीप ईयर है, तो यहाँ पे फरवरी उनतीस दिन की होती है, जब आप सात से भाग देंगे तो रिमाइंडर यहाँ एक बचेगा। अब उसी प्रकार से मार्च में देखते हैं तो मार्च में आपका तीन बचने वाला इकतीस का होता है, अप्रैल में दो, मई में तीन और जून में आपका कितना होगा दोस्तों, ये तीन होगा। जून में होगा आपका दो, क्योंकि जून तीस का होता है। जुलाई में हमको कितना निकालना है, एक जुलाई, तो हम यहाँ पे एक लिखेंगे। दोस्तों आप इन सबको जोड़ के भी सात से डिवाइड कर सकते हैं या हम इसके सात के पेयर बना के काट लेते हैं, जैसे कि ये तीन और तीन मिलके छः और एक ये सात, ये कैंसिल हो गया, दो और दो चार और तीन सात, ये कैंसिल हो गया। तो हमारा यहाँ से क्या बचा एक और यहाँ से बचा दो, यानी कि इन दोनों को जोड़ा तो हमारा तीन आ रहा है। और तीसरा दिन कौन सा होता है, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, यानी कि एक जुलाई को हमारा क्या पड़ रहा है, बुधवार पड़ रहा है। जब एक तारीख को बुधवार पड़ रहा है तो किसी भी महीने में नहीं, जबकि पहली तारीख को अगर बुधवार पड़ेगा तो उस महीने में पाँच बुधवार पड़ेंगे। ये चीज़ आपको पता होगा, क्योंकि एक में अगर आप आ सात जोड़ते हैं तो आठ तारीख को बुधवार पड़ेगा। उसी प्रकार से आठ में सात जोड़ा पंद्रह को बुध, बाईस को बुध और उन्नीस को बुध, यानी कि एक, एक तारीख को पड़ गया, आठ को पड़ गया, पंद्रह, बाईस, उनतीस, यानी कि पाँच बुधवार पड़ेंगे। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट होगा दोस्तों।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। अगर किसी भी प्रकार की समस्या होती है, किसी भी प्रश्न में कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और जो भी दोस्त वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पे नए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वर्ष उन्नीस का एक जनवरी अगर शुक्रवार था तो वर्ष उन्नीस का एक जनवरी कौन सा दिन होगा? ऑप्शन देखिए, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों बहुत ही इजी है इस टाइप के क्वेश्चनों को करना। देखिए उन्नीस सौ संतानवे एक जनवरी से उन्नीस सौ अंठानवे की एक जनवरी तक कुल दिनों की संख्या हम बोल सकते हैं कि तीन सौ पैंसठ होगी। क्यों होगी? क्योंकि यहाँ भी लीप ईयर नहीं है, यहाँ भी लीप ईयर नहीं है। तो अब देखिए, हमें रिमाइंडर से ही केवल मतलब है, जब हम सात से भाग देंगे तो हमें पता है कि एक जो है हमारा रिमाइंडर बचेगा ही बचेगा सात, तीन सौ पैंसठ दिनों में। तो यहाँ पे शुक्रवार है तो शुक्रवार में हमें एक प्लस कर देना है, यानी कि हमारा आंसर क्या होगा, शनिवार होगा। दोस्तों उम्मीद है आप ये चीज़ समझ गए होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दोस्तों ये क्वेश्चन है आपके लिए एक छोटा सा चैलेंज, ये आपका लिए होमवर्क है दोस्तों, और इसका जो आंसर है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट के माध्यम से बताइएगा। फ़िलहाल के लिए दोस्तों इतना ही, जल्दी मिलते हैं calendar के नेक्स्ट भाग में। और जो भी दोस्त नए हो चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन की को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। चलिए दोस्तों मिलते हैं जल्दी ही calendar के नेक्स्ट भाग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।